गोसला में इस छे वर्षी मासुम के दुशकर्म की दिल को जगजोर देने वाली घटना के विरोध में आज पुलिस कंट्रोल रूम पर बामनिय बंजारस समाज नैस्पीव कलेक्टर को ग्यापन सौप कर आरोपी को फासी देने की मांगी दरसल 17 अक्टूबर को घटिया की समीपस्त ग्राम गोसला में छे वर्षी बालीका की साथ अधेर हम्माल मुनालाल नहीं नाबलिक बालीका को चॉकलिट की बहाने बहला फुसला कर अपने घर ले गया दर्वाजा बंद कर मासुम बालीका से दुष्वर्म किया जिसके विरोध में आज बामनी या बंजारा समाज ने एस पी वः कलेक्टर को ग्यापन सौप कर आरोपी को फासी देने की मांगी वग केस को फास्ट कोट में चलाने की मांगी कलेक्टर राशी शिसी ने समात जनों को आश्वाशन दिया है कि पुलिस वब प्रशाशन की तरफ से कागजी कारवाई जल्द करके केस को नयायलाय में बेच दिया जाएगा जिससे कि बालिका को जल्द नयाय मिल सके प्रशाशन वब पुलिस हर संभव बालिका की मदद और जहां पर हम लोग तुरंत उसको चिकित साले लेके आये सरकारी चिकित साले वहां पर मतलब ब्लड लॉज सोड़ा जादा हो चुका था लेकिन डॉक्टर ने अच्छा काम करते हुए और सरजरी भी करी और सरजरी कराके उसको बच्ची को स्वस्त भी कर दिया तो कुल म बहुत ही जल्दी इस मामले का जो भी निप्टारा अदालत में होता है उसको करवाएं इसके लिए हमारी तरफ से पुलिस की तरफ से जो भी प्रॉसेस होती हैं उनको बहुत जल्दी हम लोग पूरा करें जिससे की अत्यनत जल्दी बच्ची को नहीं मिल सके इस सम्द्ध म देखिए भी रासुका की कारवाई का कोई ऐसा जो है वो प्रस्ताव नहीं है अभी जो सारी चीजें हैं मतों गिरफ्तारियां भी होई है कुछ हमको सूतर भी मिले हैं लेकिन हम लोग इन्मिस्टिकेशन कर रहे हैं मुख्यता मुझे लगता है कि आज शाम तक हमारी इन्मिस्टिकेशन लगवाग पूरी हो जाएगी और पूरी पिक्चर लगवाग साफ हो जाएगी तब हम लोग बता पाने में सक्षम होंगे कि आगे कि क्या कर वह दो लोगों को हमने अभी तक को किया है गिरफ्तार किया है और इन्विस्टिकेशन शाम तक कंप्लीट होगी तब हमको पता चल पाएगा कि किसकी कितनी सहभागिता थी और आगे की क्या करते हैं देखे टोटल बारा मोटे मैं पहले भी मैंने प्रस्री जारी करी थी कि 12 मोटे हुई थी जो इस प्रकार की घटना हुई थी शराब की जिसमें या तो मेथनौल ये कोई अन्यक्या मिलाकर बेचा गया था कल एक और घटना होई थी जिसमें आरोब लगा था कि ये भी उसी प्रकार की घटना है हाला कि परिजनों का ये दावा था लेकिन जो हमारा आरेमो था उस समय जिसने परिक्षण किया स्वास्त का उसने भी इस चीज से इंकार किया कि कोई भी इस प्रकार के लक्षण पाए गए जिसने पीम किया है उस डॉक्टर ने भी इंकार किया है कि इस प्रकार के लक्षण पाए गए लेकिन चोंकि परिजनों का काफी दबाओ था इसलिए हम लोगों ने विसरा को भी प्रिजर्व क करेंगे उसकी जाच कराएंगे उसके बाद ही हम लोग पुष्टी करेंगे लेकिन पूरी पुष्टी होने के बाद में बारा की संख्या ही जो फाइनल है और जो हमारा सुरवाती इन्विस्टिगेशन हुआ है उसमें भी चीज निकल कर आई है कि वो जो लॉट था जिसके का जो है वो मौते हुई हैं बहुत जादा खोजबीन के उपरांद भी यह पता चल रहा है कि वो उसी समय खतम हो गया था इसलिए आगे उस चीज से मृत्व होने की सम्मावनाई लगभग नगण नहें फिर भी हम लोग पूरी बारीकी से नजार रखे हुए हैं रात के समय भ करवाई करी जाएगी चाहें आरोपी कोई भी हो और आज शाम तक जब तक इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होती है जो भी इसमें आरोपी पाए जाएंगे जिनकी जैसी भूमिका होगी हम लोग उसी इसाफ से करवाई करें करणी सेना के हमारे गोसला के पदादीकारी है विजय बना उन्होंने सूचना करी करीब साथ बज़े के आसपास कि गोसला में बच्ची के साथ कुछ गलत करत्युआ है और उसको अस्पताल लेकर पोचे है वहां उसको इलाज नहीं मिल पा रहा उसके बाद हमारे नगर टी सेरिवान कलेक्टर मोदे से कि वह जो वहां पर जिन्होंने मानोता को शर्मसार करा और दो घंटे उस बच्ची को इलाज में जो है लेट कर दिया और मलसी का जो कारण बता के और टी आई साब को धाने जाना पड़ा उन लोगों पर कम से कम कुछ तो नाम मात्र कारवाई कर कि दो घंटे तक मानोता पड़ी रही जिसको इलाज नहीं मिला वो छोटी सी वच्ची को आज आपने ग्यापन दिया किस विसको लेकर आपने आपने ग्यापन दिया ग्राम में बंजारा समाज की छे वर्सी बालिका के साथ में दूस करम की घटना हुए उसके साथ में बला कोड में इस बच्ची का प्रकण लगाया जाए और जल्दी जल्दी सुनवाई करके और जो मुंडा लाल करके जो विक्ति ने बलातकार किया उसको फासी की सजा हो एसी हमने मांग समाज के माध्यम से की है यह मानोता पर बहुत दूस बहुत ही खराब अपराद है और इसमे बहुत जल्दी कारवई करेंगे और फर्स्ट कोर्ड में केस लगाएंगे अब यह भी मांगे कि यदी प्रकण में जल्दी जल्दी सुनवाई नी करी तो हम पूरा मध्य प्रदेश में बंजारा समाज पूरे मध्य प्रदेश में चक्का जाम अंदोलन करेगा और न्याय की मांग करेगा मेरा नाम कालू बाबा है मैं गटिया रहता हूँ पूरे में जल्दी निन्दी घटना हुई है एक छे साल की मासुम बाली का जो हमारे बंजारा समाज पर आगात हुआ है मैं इसके कड़ी निंदा करूं करता हूं और जो मानिये कलेक्टर मोदे ने अमार को अस्वजन दिया है कि साथ दिन में हम फ़र्ष्ट बेस पे इसका हम अमले का निराकरन करवाएंगे और जांच करवाएंगे आरोपी को कठोर से कठोर सजा देंगे हम यह चाहते हैं कि आरोपी को फांसी हो और अगर साथ दिन के अंदर हमारा जो अश्वजन अगर यह गलत साबित हुआ तो हम उग्रांदोलन में मेरे बंजारा समाज के अताम नहीं देते हैं मेरा नाम जाहिद खान घंसला